जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे चैनल NEXT AIM में आपका स्वागत है। देखिए, कुछ दिन पहले पशु चिकित्सा अधिकारी उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के द्वारा, ठीक है, उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा Veterinary Officer के लिए यहाँ पर रिक्रूटमेंट अपडेट किया गया था। उसका सिलेबस मैं आज इस वीडियो के अंतर्गत आपके लिए प्रोवाइड करने वाला हूँ शॉर्टली रूप से, क्योंकि अगर आपका इंपॉर्टेंट बेस है, इसमें एसेंशियल जो क्वालिफिकेशन, इंपॉर्टेंट क्वालिफिकेशन है, तो उनके लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और वो समझते होंगे। बस मेरा टारगेट है शॉर्टली रूप से एक बार सिलेबस को रिवाइज करना, मैं ज़्यादा डीपली इसके अंतर्गत पर डिस्कस नहीं करूँगा। इससे पहले हम आगे बढ़े, यदि आपके द्वारा हमारे इस चैनल NEXT AIM को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा तथा बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि जो भी कंटेंट, जो भी इंफॉर्मेशन हमारे द्वारा आपके लिए प्रोवाइड किया जाता है तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास टाइम पर उपलब्ध हो जाएगा। जैसे कि स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा, अगर पेपर की बात करेंगे तो जो सबसे पहले नंबर का पेपर होता है जीएस का पेपर, और जी साथ में हिंदी रिलेट होता है, ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, पर क्वेश्चन टू मार्क्स का होगा, टू हंड्रेड मार्क्स का ये होगा, एक सौ बीस मिनट के अंतर्गत पर टू घंटे के अंतर्गत पर आपको सॉल्व करनी है, ठीक है ना। फिर उसके बाद में दूसरा जो पेपर होगा, पेपर सेकंड की बात करेंगे तो पशु चिकित्सा विज्ञान के लिए ये भी ऑब्जेक्टिव टाइप है, 150 क्वेश्चन है, 300 मार्क्स का आपका पेपर होगा, तीन घंटे के अंतर्गत पे 180 मिनट के अंतर्गत पे 150 क्वेश्चन सॉल्व करने और आपको 300 नंबर का आपका ये पेपर हो जाता है। फिर उसके बाद में पेपर थर्ड की बात करेंगे तो प्रश्न पत्र जो थर्ड की बात कहा गया है, पशु विज्ञान जिसकी बात कही गई है, ऑब्जेक्टिव टाइप है, 150 क्वेश्चन 300 मार्क्स का होगा, तीन घंटे के अंतर्गत आपको सॉल्व करना है, आठ सौ नंबर का टोटल तीन के तीन पेपर हो गए, ठीक है। ये चीज आपने देख लिया होगा। सर, सबसे पहले तो इसमें तीन पेपर होते हैं, एक तो हो गया जीएस और प्लस हिंदी साथ में रिलेट करते हुए प्रश्न पत्र first, paper first, paper second होता है पशु चिकित्सा विज्ञान के लिए जो 300 नंबर का होता है, और थर्ड जो पेपर होता है पशु विज्ञान संबंधी वो भी 300। और कितने क्वेश्चन होते हैं, कितने मार्क्स का होता है, कितने घंटे में सॉल्व करना होता है, ये चीज आपने जान लिया। निगेटिव मार्किंग का यहाँ प्रोविजन किया गया है, वन बाय फोर मार्क्स आपके कटेंगे अगर आप ये क्वेश्चन गलत कर लेते हैं, ठीक है। जैसे सबसे पहले हिंदी की बात करेंगे तो सामान्य अध्ययन और सामान्य हिंदी का, तो इसमें देखिए जैसे आप देख रहे होंगे कि 160, अब आप कंफ्यूजन मत होना, यहाँ पर 80 क्वेश्चन आपको सामान्य अध्ययन सामान्य जीएस से पूछा जाना है और 20 क्वेश्चन जो बचते हैं तो आपको क्या पूछा जाना है, हिंदी ग्रामेटिकल बेस से रिलेट हो जाना है। तो पहला टॉपिक जो है मैं ज़्यादा अंदर डीपली डिस्कस नहीं करूंगा, आप समझेंगे क्योंकि आपको इसमें कम ही पढ़ना पड़ेगा, ज़्यादा कोई डीप स्टैंडर्ड बुक लेके पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। पहला टॉपिक है सामान्य विज्ञान एवं कंप्यूटर से संबंधित जानकारी। आज आपको नॉर्मल नॉर्मल बेस में सामान्य विज्ञान नॉर्मल साइंस बेस से और कंप्यूटर संबंधी आपको नॉलेज होना चाहिए, उससे क्वेश्चन रिलेट हो जाना है। और उसके बाद में दूसरा टॉपिक है भारत का इतिहास तथा भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से क्या होना है, भारत का इतिहास इंडियन हिस्ट्री बेस के अंतर्गत और भारतीय राष्ट्रीय जो आंदोलन संबंधी है उससे संबंधित यहाँ पर टॉपिक रिलेट होना है। फिर उसके बाद में थर्ड नंबर का टॉपिक है भारतीय राज व्यवस्था संबंधित से, ठीक है ना, पॉलिटिकल साइंस से यहाँ पर टॉपिक रिलेट करेगा। फिर फोर्थ नंबर का टॉपिक है भारत का भूगोल एवं जनांकिकी हो गया, Indian geography and demography base में हो गया। फाइव नंबर का पॉइंट है समसामयिक घटनाएं, आपके करंट अफेयर बेस से संबंधित जो स्टेट लेवल से, नेशनल लेवल से और इंटरनेशनल लेवल बेस के अंतर्गत पे, क्योंकि स्टेट का एग्जाम है तो इसलिए स्टेट भी रिलेट हो जाता है काफी इंपोर्टेंटली, ठीक है।
सिक्स नंबर का पॉइंट है उत्तराखंड का इतिहास, उत्तराखंड हिस्ट्री बेस से टॉपिक रिलेट होनी है। फिर उत्तराखंड का संस्कृति है पॉइंट नंबर सेवन, उत्तराखंड की संस्कृति। फिर उसके बाद में एट्थ नंबर का पॉइंट है उत्तराखंड का ज्योग्राफी और डेमोग्राफी, उत्तराखंड का भूगोल और जनांकिकी यहाँ पे टॉपिक हो गए। नाइन नंबर के पॉइंट की बात करेंगे तो यहाँ पर है उत्तराखंड के आर्थिक एवं प्राकृतिक संसाधन संबंधी हो गया। टेन नंबर का पॉइंट है सामान्य बुद्धि परीक्षा संबंधी रीजनिंग के टॉपिक है यहाँ पर रिलेट हो जानी है। दस टॉपिकों से आपके लिए अस्सी क्वेश्चन पूछे जानी है, पर टॉपिक से आठ क्वेश्चनों का एवरेज आप मानते हुए लेते चलो, ठीक है। इंग्लिश में वही सिलेबस दिया, एक बार मैं शॉर्टली भी बता देता हूँ। General science and knowledge of computer operator base के अंतर्गत तो कंप्यूटर ऑपरेशन जैसे यहाँ पर लिखा गया उससे संबंधित कंप्यूटर ऑपरेटिंग संबंधी आपको नॉलेज होनी चाहिए। और उसके बाद में दूसरा टॉपिक है history, history of India and Indian national movement base के अंतर्गत हिस्ट्री ऑफ इंडिया बेस हो गया एंड इंडियन नेशनल मूवमेंट राष्ट्रीय आंदोलन संबंधी टॉपिक है। थर्ड नंबर का टॉपिक है इंडियन पॉलिटी हो गया। फोर्थ नंबर का टॉपिक है geography and demography of India हो गया। और फाइव नंबर का टॉपिक की बात करें तो करंट इवेंट हो गया। और सिक्स नंबर के टॉपिक की बात करें तो हिस्ट्री ऑफ उत्तराखंड। और सेवन नंबर का पॉइंट है तो कल्चर ऑफ उत्तराखंड हो गया। फिर उसके बाद में एट नंबर के पॉइंट की बात करें तो geography and demography of Uttarakhand, ठीक है। नाइन नंबर का पॉइंट है economics and natural resource base के अंतर्गत की बात कही गई है। टेन नंबर का पॉइंट है जनरल इंटेलिजेंस टेस्ट संबंधी क्वेश्चन आ जाता है। फिर उसके बाद में आगे बढ़ता है ट्वेंटी मार्क्स के फोर्टी क्वेश्चन, सॉरी ट्वेंटी क्वेश्चन है फोर्टी मार्क्स का सामान्य जनरल हिंदी बेस से रिलेट होना है जीएस पेपर फर्स्ट के साथ में। तो यहाँ पर टॉपिक है स्वर एवं व्यंजन करके, दूसरा टॉपिक है स्वर और व्यंजन वर्णों का वर्गीकरण, संज्ञा, सर्वनाम व्याकरण विचार हो गया, तत्सम तद्भव, प्रत्यय हो गया, उपसर्ग हो गया, समास हो गया, संधि पर्यायवाची हो गया, और उसके साथ साथ में विलोम शब्द हो गया, संधि अलग है, ठीक है ना। और उसके बाद में विलोम शब्द हो गया, वाक्यांश के लिए एक शब्द वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो गया, और उसके बाद इडम फ्रेज संबंधी हो गया, लोकोक्ति और मुहावरे संबंधी और विराम चिन्ह संबंधी। यहाँ से ट्वेंटी क्वेश्चन है पूछते, पंद्रह सोलह टॉपिक है ये रिलेटेड है, इनमें से पर टॉपिक से किसी से एक दो क्वेश्चन रिलेट करेगा, किसी टॉपिक से एक क्वेश्चन, ठीक है। हिंदी जनरल हिंदी तो आपका, और इसके साथ में जीएस के जो टॉपिक है आपने समझ लिया होगा पेपर फर्स्ट वाले में। पेपर जो दूसरा होना है इसके साथ में तो ये देख लो, टॉपिक टू टॉपिक में डिस्कस करने वाला, डीपली मैं बात नहीं करूंगा क्योंकि अगर आपके आपने ये पढ़ा हुआ है तो आप जानते हैं इन टॉपिकों को। सबसे पहले नहीं तो पॉज करके आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं रोक दे रहा हूँ, मैं स्क्रीन पर भी कोई पेन नहीं चला रहा हूँ इसीलिए तो, ताकि आप स्क्रीनशॉट ले सको और आपको कंफ्यूजन क्रिएट ना हो। तो पहला टॉपिक है इसके अंतर्गत पे, दूसरा पेपर जो होना है पशु चिकित्सा विज्ञान के लिए 150 क्वेश्चन है पूछी जानी है। टॉपिक आठ नौ टॉपिक है इसके साथ में, अभी मैं लास्ट में बताऊंगा कितने टॉपिक हैं, आठ या नौ टॉपिक हैं, ठीक है। उनमें से 150 क्वेश्चन है पूछी जानी है। पहला टॉपिक है इसके अंतर्गत पे पशु चिकित्सा फार्माकोलॉजी और विष विज्ञान संबंधी एक टॉपिक हो गया। पशु चिकित्सा फार्माकोलॉजी और विष विज्ञान से एक टॉपिक है। फिर उसके बाद में दूसरा टॉपिक है इसी के साथ में पशु चिकित्सा सूक्ष्म जीव विज्ञान। आप पॉज कर देता हूँ, पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है ना, थोड़ा सा रोक देता हूँ मैं आपके लिए। पशु चिकित्सा सूक्ष्म जीव विज्ञान संबंधी टॉपिक हो गया। फिर उसके साथ में आगे बात करेंगे, थर्ड टॉपिक है इसी के साथ में पशु चिकित्सा परजीवी विज्ञान। क्या है थर्ड टॉपिक? पशु चिकित्सा परजीवी विज्ञान।
फिर उसके बाद में फोर्थ नंबर का टॉपिक की बात करेंगे तो पशु चिकित्सा विकृति विज्ञान संबंधी टॉपिक है, इसको भी आप स्क्रीनशॉट ले लो, पशु चिकित्सा विकृति विज्ञान। फाइव नंबर के पॉइंट की बात करेंगे तो इसमें है पशु चिकित्सा जन स्वास्थ्य और महामारी विज्ञान। क्या टॉपिक है? पशु चिकित्सा जन स्वास्थ्य और महामारी विज्ञान। फिर उसके बाद में आगे पॉइंट है, पॉइंट नंबर सिक्स की बात करेंगे तो पशु चिकित्सा शल्य चिकित्सा और रेडियोलॉजी। क्या है? पशु चिकित्सा शल्य चिकित्सा और रेडियोलॉजी, उसके अंतर्गत पे टॉपिक है, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इसका। और उसके बाद में पॉइंट नंबर सेवन की बात करेंगे तो पशु चिकित्सा औषधीय विज्ञान के लिए क्या कहा गया है? पशु चिकित्सा औषधि विज्ञान, इससे टॉपिक रिलेटेड होना है। सेवन नंबर का पॉइंट जो है। एट नंबर के पॉइंट की बात करेंगे तो पशु चिकित्सा प्रसूति रोग और प्रसूति प्रजनन विभाग संबंधी टॉपिक रिलेटेड है, वापस मैं वापस रिवाइज कर देता हूं आपके लिए। और पशु चिकित्सा प्रसूति रोग और प्रसूति प्रजनन विभाग संबंधी नाइन नंबर का पॉइंट दिया गया है, पशु चिकित्सा क्लिनिक संबंधी यहाँ पर टॉपिक है। ये नौ पॉइंट है पेपर सेकंड के लिए, ठीक है। और उसके बाद में पेपर जो थर्ड होना आपको उसी में को इंग्लिश में दिया गया, मैं ज़्यादा बताऊंगा नहीं यहाँ पे, आप समझ गए हो, कोई इतना है नहीं। पेपर जो थर्ड है आपका पशु विज्ञान संबंधी वो भी क्या है, 150 क्वेश्चन पूछे जानी है, 300 नंबर का है, तीन घंटे के अंतर्गत तो आपको सॉल्व करना है। तो इसमें एक टॉपिक है, आप इसको पॉज करके इसको भी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। पहला टॉपिक है वेटनरी एनाटॉमी वाला बेस, क्या है? वेटनरी एनाटॉमी, ठीक। फिर उसके बाद में दूसरा टॉपिक है वेटनरी फिजियोलॉजी, दूसरा टॉपिक क्या है? वेटनरी फिजियोलॉजी हो गया। थर्ड नंबर का पॉइंट की बात करेंगे तो पशु चिकित्सा जैव रसायन, क्या है थर्ड पॉइंट? पशु चिकित्सा जैव रसायन, ठीक है। फिर उसके बाद में पॉइंट नंबर फोर की बात करेंगे तो पशु चिकित्सा और पशुपालन विस्तार शिक्षा। फोर्थ नंबर का पॉइंट क्या है? पशु चिकित्सा और पशुपालन विस्तार शिक्षा। फिर उसके बाद में पॉइंट नंबर फाइव की बात करेंगे तो पशु आनुवांशिकी और प्रजनन संबंधी टॉपिक है। फिर उसके बाद में सिक्स नंबर के पॉइंट की बात करेंगे तो पशुधन उत्पादन प्रबंधन, सिक्स नंबर का पॉइंट क्या है? पशुधन उत्पादन प्रबंधन पॉइंट है। फिर उसके बाद में सेवन नंबर के पॉइंट की बात करेंगे तो पशु शोषण संबंधी टॉपिक है, यहाँ पर भी पॉज करके आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इसको। एट नंबर के पॉइंट की बात करेंगे तो पशुधन उत्पादन प्रौद्योगिकी, क्या है एट नंबर के पॉइंट? पशुधन उत्पादन प्रौद्योगिकी। फिर उसके बाद में एट के एट पॉइंट है, ठीक है ना, ज़्यादा नहीं इसके अंतर्गत पे। जैसे आपने देखा होगा कि इसके अंतर्गत पे Veterinary Officer के लिए पेपर, पेपर नंबर जो थर्ड है इसके अंतर्गत पे एट पॉइंटों में सिलेबस दिया गया है और पेपर नंबर जो सेकंड है उसके अंतर्गत पे नाइन पॉइंटों के अंतर्गत पे आपके लिए सिलेबस प्रोवाइड किया गया है। और जो फर्स्ट पेपर है जीएस बेस के अंतर्गत पे तो उसमें हिंदी ग्रामेटिकल बेस के अंतर्गत पे और थोड़ा सा जैसे जनरल स्टडीज बेस के अंतर्गत पे टॉपिक रिलेट करी गई है। शॉर्टली रूप से मैंने कम समय के अंतर्गत पर आपको सिलेबस प्रोवाइड कर दिया ताकि आपके जानने के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। यदि आपको सिलेबस डाउनलोड करना है तो P S C dot U K dot G O V dot in पर जाकर आप सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं या पॉज करके इसी के अंतर्गत आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अगर आपको कोई कंफ्यूजन है एटसेट्रा क्रिएट हो रहा है तो आप क्या करिए, पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों, शॉर्टली रूप से समझ गए होंगे Veterinary Officer के लिए जो यहाँ पर सिलेबस है शॉर्टली रूप से हमारे द्वारा आपके लिए प्रोवाइड कर दिया। यदि आज का ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिए और हमारी चैनल NEXT AIM को सब्सक्राइब कीजिए। वापस हम नेक्स्ट क्लास के अंतर्गत आपसे मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।